दोस्तों, अगर आपके पास भी Realme का मोबाइल है या तो आप नया नया Realme का मोबाइल ख़रीदे हो, परचेज किए हो, तो उसमें आपके साथ एक प्रॉब्लम आ रहा होगा कि आप जैसे ही अपने मोबाइल का Realme मोबाइल का डाटा इनेबल करते होंगे, ऑन करते होंगे, तो आपको जो है वहाँ पे नोटिफिकेशन भर भर के आ जाता होगा सभी एप्लीकेशन का, और आपको जो है इससे इरिटेट भी होते होंगे, बहुत ज़्यादा परेशानी भी आपको लगता होगा कि ये क्या हो रहा है। तो अगर आप इसको बंद करना चाहते हो, अपने फ़ोन के नोटिफिकेशन को बंद करना चाहते हो, जब भी आप डाटा ऑन करोगे आप चाहते हो कि मुझे कोई नोटिफिकेशन नहीं मिले, या तो आप पार्टिकुलर एक एप्लीकेशन का जैसे कि यूट्यूब का नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हो या तो व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हो, तो मैं इस वीडियो में वही बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा अंत तक देखना, बहुत छोटा सा वीडियो है, आपको जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ बहुत ही सिंपल वे में समझाऊंगा और इन्फॉर्मेशन दूंगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए कहीं भी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आकर के वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर आपको Realme के मोबाइल के बारे में किसी भी प्रकार का टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए तो नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो मैं आ गया अपने मोबाइल के स्क्रीन पे, और यहीं पे आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस प्रकार से आप अपने Realme मोबाइल का नोटिफिकेशन बंद कर सकते हो अलग-अलग एप्लीकेशन का। अगर आप जैसे कि यहाँ पे मैं डाटा ऑन करूँगा तो देखो, दे, देख सकते हो यहाँ पे कितना ज़्यादा मुझे नोटिफिकेशन आएगा फटाफट। तो यहाँ पे देखते, यहाँ पे देख सकते हो मुझे फटाफट यहाँ पे नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो गया। तो इसको किस प्रकार से बंद करना है, यार ये जो है ना बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, डाटा ऑन करते ही आपको बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आने लगता है। तो मैंने कुछ यहाँ पे बंद भी कर रखा है तो जो इसलिए मुझे कम आया है, और अगर आपके फ़ोन में बंद नहीं है तो बहुत ज़्यादा आएगा। तो उसके लिए आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करेंगे तो सबसे फर्स्ट में मैनेज नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलता है, उस पर टैप करना है। इस पर जैसे ही टैप करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी सारे एप्लीकेशंस होंगे जो आपके फ़ोन के तरफ से मिले होंगे या तो आप इंटरनल वहाँ पे जो मतलब इंस्टॉल किए होंगे, जो सब एप्लीकेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो सिंपल आपको जो एप्लीकेशन का बंद करना है नोटिफिकेशन, उस पर आपको टैप कर देना। तो जैसे कि यहाँ पे मैं एक एप्लीकेशन यहाँ पे ले लेता हूँ, फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट का नोटिफिकेशन मुझे बंद करना है, ये मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करता है, तो इस पर मैं एक टैप करूँगा और यहाँ पे सबसे फर्स्ट में अलाउ नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, इसको टर्न ऑफ कर देना है, बंद कर देना है। इसी प्रकार से आपके फ़ोन में जितने भी सारे एप्लीकेशन जो है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आता है, जैसे कि व्हाट्सएप, यूट्यूब, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, तो उस पर आपको टैप करके, जैसे कि इंस्टाग्राम है, इस पर क्लिक करके मैंने नोटिफिकेशन इसका बंद कर रखा है, तो आपको भी इस प्रकार से बंद कर देना है। तो बंद करेंगे तो आपको जो है नोटिफिकेशन नहीं आएगा किसी भी प्रकार का। अगर आप डाटा ऑन करते हो तो आपको परेशान नहीं करेगा। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। किसी भी प्रकार का आपको Realme मोबाइल के ऊपर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके जोर से बताइएगा। चलिए फिर अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।